हाँ जी तो क्या ईसीजी और echocardiography से हार्ट के ब्लॉकेजेस का पता चल जाता है? बिल्कुल भी नहीं। हार्ट के ब्लॉकेजेस केवल और केवल एंजियोग्राफी नामक टेस्ट से दिखाई देते हैं। ईसीजी और echocardiography में हार्ट के ब्लॉकेज अगर बहुत ज़्यादा मात्रा में है और हार्ट में खून की नसें बंद होने की वजह से कोई हार्ट का हिस्सा काम करना बंद कर रहा है, वो दिख जाता है। सो अगर आपका हार्ट जो है काम करता है सही से, ब्लॉकेज होने के 50 percent blockage, 70 percent, अस्सी percent blockage, ECG echo normal आएगा। 99 परसेंट ब्लॉक, हार्ट में खून कम जा रहा है तो वो हार्ट का हिस्सा जो है वो कम काम करने लगेगा, थोड़ा सा हिस्सा काम करेगा, दूसरा हिस्सा कम काम करेगा। भाई अगर आपकी हाथ की दो खून की नसें काली पड़ने लगेगी, हाथ की उंगलियां काली पड़ेगी तो पता चल जाएगा ना वहां खून नहीं जा रहा। बस वैसे ही वैसे ही अगर हार्ट हार्ट दिल की कोई हिस्सा कम काम कर रहा है मतलब वहां खून नहीं जा रहा, तो वो टेस्ट इसलिए है, ठीक है।